ये देखिएगा दोस्तों, ये जो स्पीडोमीटर है ये एनालॉग है और ये छोटा सा एलसीडी डिस्प्ले हम लोगों को डिजिटल मिल जाता है। देखिएगा कितना मस्त दिखाई पड़ रहा है। इंजन चालू करते ही आप देखिएगा दोस्तों कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। हेलो दोस्तों, मैं हूं सुशांत और ये है royal Enfield bullet 350 2024 का मॉडल है दोस्तों, बिल्कुल नया। बहुत सारे दोस्त मुझे बोल रहे थे कि इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में कुछ बताइए, तो सोचा मैं एक वीडियो बना ही दूं। ये देखिएगा, इसका ये इंस्ट्रूमेंट कंसोल है जो हमको सेमी डिजिटल मिल जाता है। दोस्तों इसके इग्निशन को देखिएगा, यहाँ पे इग्निशन लिखा हुआ मिल जाता है, यहाँ पे लॉक लिखा हुआ है और यहाँ पे पुश लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखिएगा ऑफ लिखा है और ऑन लिखा है। जब भी हमको गाड़ी लॉक करना होगा, हैंडल को थोड़ा सा ऐसे लेफ्ट की ओर घुमाइएगा और इस चाबी को थोड़ा सा ऐसे पुश कीजिएगा और ये देखिएगा ये गाड़ी लॉक हो चुकी है। तो कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। लॉक खोलने के लिए सीधा इस चाबी को यहाँ पे हम लोग घुसाते हैं दोस्तों और ये खुल गया लॉक। ये देखिएगा, अब इसको हम लोग ऑन कर लेते हैं। देखिएगा ऑन करने पर डिस्प्ले कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। और यहाँ पे दोस्तों आप बाद में ट्रिपल नेविगेशन के लिए यहाँ पे लगा सकते हैं, ये जो जगह दिया हुआ है यहाँ पे। देखिएगा दोस्तों, इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो हमको सेमी डिजिटल मिलता है। ये जो स्पीडोमीटर है ये एनालॉग दिया हुआ है। यहाँ 20 से शुरू होके आप देखिएगा 160 किलोमीटर पर आवर तक जाता है। और यहाँ पे एक छोटा सा एलसीडी डिस्प्ले दिया हुआ है जिसमें हमको फ्यूल गेज और ओडोमीटर और ट्रिप मीटर वगैरह मिल जाता है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये देखिएगा मैं इग्निशन चालू कर रहा हूँ। अरे वाह, आप लोग देखें दोस्तों कांटा कैसे एकदम से घूम के वापस आया। फिर से दिखाता हूँ, देखिएगा, ये देखिएगा बहुत मस्त दिखता है कांटा एकदम से घूम के जब वापस आता है। और यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे हम लोगों को मिल जाता है बैटरी का लाइट है और उसके ठीक बगल में हम लोगों को एबीएस मिल जाता है। और ये जो निशान आप देख रहे हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं हम लोग malfunction in the।
इंडिकेटर लैंप है ये। ये मतलब हम लोगों को जल के थोड़ा देर बाद बुझ जाता है। इसका मतलब ये शो कर रहा है जो इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है या ईएफआई जिसको बोलते हैं, वो अच्छे से काम कर रहा है। और यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे हम लोगों को मिल जाता है, ये देखिएगा ऊपर में सबसे पहले फ्यूल गेज दिखता है आप लोगों को, ओडोमीटर जिसको बोलते हैं। और यहाँ पे हम लोगों को आ, कितना किलोमीटर गाड़ी चला है, ये जो ओडोमीटर है ये है असल में। और देखिएगा यहाँ से हम लोग, यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, इससे हम लोग टॉगल कर सकते हैं। इसको दबाने से देखिएगा यहाँ पे अभी ओडोमीटर दिख रहा है। अब मैं इसको दबाता हूँ तो ये देखिएगा ये ट्रिप वन दिख रहा है। और फिर एक बार प्रेस करने पर यहाँ पर हम लोगों को ट्रिप टू दिखाई पड़ता है। और ट्रिप एफ का भी ऑप्शन आता है दोस्तों, जो कि एकदम फ्यूल कम हो जाने पर आपको दिखाई पड़ेगा। और इसमें देखिएगा एक बार और मैं दबाता हूँ तो यहाँ पे घड़ी दिखा रहा है दोस्तों। और एक बार जब हम लोग फिर से दबाते हैं तो यहाँ पे वापस ओडोमीटर दिखाई पड़ता है। और ये जो फ्यूल गेज है आप देखिएगा, पेट्रोल जब फुल रहता है तो यहाँ तक रहता है, और जैसे जैसे पेट्रोल कम होता है तो ये फ्यूल गेज भी नीचे आते जाता है। और ऊपर में भी लो फ्यूल वार्निंग का यहाँ पर दिखाता है। अभी देखिएगा मैं इंजन चालू करके आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिएगा इंजन चालू करने पर मैं यहाँ पे पास लाइट जला के दिखाता हूँ। ये है पास लाइट दोस्तों, यहाँ से अब देखिएगा पास लाइट जलाने पर ये देखिएगा यहाँ पे देखिएगा पास लाइट का सिग्नल यहाँ पे आ रहा है। दोस्तों मैं आप लोगों को हैजार्ड लाइट जला के दिखाता हूँ। ये देखिएगा ये हैजार्ड लाइट का निशान है और बीच में न्यूट्रल का निशान आप लोगों को दिख रहा है। इसको मैं इंजन बंद कर देता हूँ। ये देखिएगा आपको हैजार्ड लाइट यहाँ पे दिखता हुआ, जलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एबीएस का निशान बीच बीच में दिख रहा है, ये बैटरी का निशान है। ये देखिएगा अभी इंजन चालू करते ही दोस्तों वो जो एमआईएल का जो लैंप था वो बुझ गया है। इसका मतलब हमारा ईएफआई सिस्टम बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। अगर ईएफआई सिस्टम में कोई मेलफंक्शन आता है तो वो एमआईएल का जो लैंप है वो कंटिन्यूअस ग्लो करेगा। ये आप देखिएगा, ये अभी ओडोमीटर आप देखिएगा जिसमें 306 किलोमीटर गाड़ी चल चुका है। और अब मैं यहाँ से चेंज करता हूँ, ये देखिएगा ट्रिप वन में ये दिखा रहा है 9 किलोमीटर। इसको मैं रीसेट करता हूँ और रीसेट करने के लिए दोस्तों यहाँ के ही बटन को हमको थोड़ा सा तीन सेकंड तक प्रेस करके रखना होगा। ये देखिएगा मैं प्रेस करके रखता हूँ।
ये देखिएगा, वो ट्रिप वन अब ज़ीरो दिखा रहा है और ट्रिप टू देखिएगा, ये भी नौ किलोमीटर बता रहा है। फिर से मैं उसी बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखता हूँ, आप देखिएगा वो भी ज़ीरो हो जाएगा। ये देखिएगा रीसेट हो चुका है। और आगे मैं दबाऊंगा तो यहाँ पे टाइम बताता है। तो कुछ ऐसा इसका Instrument Cluster है दोस्तों, सेमी डिजिटल हम लोगों को मिल जाता है और लो फ्यूल वार्निंग इंडिकेटर जो है वो आप लोगों को मिल जाता है। जब गाड़ी में एकदम से तेल कम हो जाता है तो ये जो लाइट है दोस्तों वो कंटिन्यूअस ब्लिंक करती है और ये जो फ्यूल गेज है वो भी एकदम कम होने पर लगातार वो बीप करते रहेगा आपका। और यहाँ पे ट्रिप एफ शुरू हो जाता है। इसका मतलब लगभग जो भी कम तेल इसमें बचता है उसमें हम कितना किलोमीटर जाएंगे ये ट्रिप एफ में शो करता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।